UKPSC 2024 या Uttarakhand pcs 2024 का प्रीलिम्स का एग्जाम हो चुका है। इसका रिजल्ट आ सकता है, बहुत पॉसिबिलिटी है 15 अगस्त के आसपास तक, ठीक है। मेंस की एग्जाम की डेट पहले से डिक्लेयर है इसमें, नवंबर के मिड में एग्जाम है इसका, 16 17 18 के आसपास जो है वो डेट है मेंस एग्जाम की। कट ऑफ अगर आप देखें तो पेपर जो है हालाँकि ईजी टू मॉडरेट ही था, लेकिन कुछ इसमें फैक्ट थे जो ट्रिकी थे, ठीक है। और जो कट ऑफ जनरल का पिछली बार 94.04 गया था शायद, उसको अगर आप जनरल का मैं बताऊं आपको तो मेरे हिसाब से करीबन 92 के आसपास अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो आपको मेंस वगैरह की तैयारी में लग जाना चाहिए। और वैसे भी मेंस की तैयारी तो जरूर करनी चाहिए, क्योंकि अब उत्तराखंड राज्य सरकार, कई सारे न्यूज़पेपर में आपने जरूर पढ़ा होगा कि भाई ये जो पीसीएस की वैकेंसी है ये हर साल आ सकती है आगे से, क्योंकि पहले बहुत गैप होते थे तो कई सारे जो है आ, लोगों की कमी है वहाँ पे, पीसीएस अधिकारियों की कई सारे विभागों में कमी है। इसीलिए आपने देखा होगा लगातार न्यूज़ में आजकल निकल रहा है कि ये पीसीएस वाली वैकेंसी अब आगे आने वाले चार पाँच साल तक शायद ये लगातार आ सकती है, बाकी जो भी होगा आगे आपको पता चली जाएगा, ठीक है। अभी जो लोग मेंस की तैयारी करना चाहते हैं, बिल्कुल सिलेक्शन वाली तैयारी, ऑफिशियल जो नया वाला सिलेबस आया है, भाई पहली बार मेंस में सिलेबस ही चेंज कर दिया गया है और यूपी पीसीएस का जो पैटर्न है वो फॉलो करने की कोशिश करी गई है। हालांकि बहुत सारा बड़ा मतलब डिफरेंसेस हैं दोनों में, यूकेपीएससी में और यूपीपीसीएस में। पैटर्न सेम है कि मतलब जैसे यूपीपीएससी में 1500 नंबर का मेंस होता है, 150 का एसे, 150 का हिंदी, छह पेपर जीएस के दो दो सौ नंबर के, ठीक है। तो पैटर्न सेम रखा गया है कि 150 का एसे उत्तराखंड में भी आएगा, 150 की हिंदी उत्तराखंड में आएगी, छह पेपर जीएस के उत्तराखंड में भी आएंगे, ठीक। लेकिन सिलेबस के पॉइंट अलग अलग है। जैसे अगर आप हिंदी का कंपैरिजन करें, यूपीपीसीएस का जो मेंस का सिलेबस है हिंदी का, वो इंटायरली डिफरेंट है यूकेपीएससी की मेंस की हिंदी से, तो हिंदी इंटायरली डिफरेंट हो गई। जो एसे के टॉपिक है वो भी जो है अलग अलग है इसमें, ठीक है। आप अभी जो है सिलेबस वगैरह अगर आप बोलेंगे तो अलग से रिकॉर्ड कर दूंगा, अदरवाइज जो कोर्स है हमारा इसमें कंप्लीट सिलेबस नए वाले को ही फॉलो करके सब कुछ हम करवाने जा रहे हैं, ठीक। अब GS वन से लेकर सिक्स तक की अगर आप बात करें तो GS वन से लेकर सिक्स तक में भी डिफरेंसेस हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ जीएस पांच और छह का इंटायरली डिफरेंट है। पांच छह यूपी में यूपी स्पेशल वाला है और उत्तराखंड में उत्तराखंड स्पेशल वाला है, तो ये तो पूरा दोनों पेपर ही नए हैं। लेकिन one two three GS one two three में भी डिफरेंसेस हैं। GS वन में करीबन दो पॉइंट डिफरेंट है यूकेपीएससी में, जीएस टू वाले में करीबन आठ पॉइंट डिफरेंट है और जीएस थ्री वाले में करीबन सात पॉइंट डिफरेंट है। तो मतलब सिलेबस काफी जो है चेंजेस है, ये नहीं कि सेम सिलेबस है यूपीपीसीएस का, तो इस भ्रम में मत रहना। मेंस के लिए काफी दिनों से हमारे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कई सारे स्टूडेंट्स की, तो मेंस का हम कंप्लीट कोर्स लेके आए हैं आपके लिए। जीएस वन से लेकर सिक्स तक का टोटल एक ग्रुप है, उसमें आपको सिलेक्शन मटेरियल मिलेगा बिल्कुल लेटेस्ट ट्रेंड पैटर्न के हिसाब से, न्यू सिलेबस को फॉलो करते हुए जो यूकेपीएससी का ऑफिशियल सिलेबस है उसके सारे पॉइंट्स का जो भी मेंस में लिखा हुआ है उसका थ्योरी, उसकी अंडरस्टैंडिंग, उसके फैक्ट, सारा सब कुछ, और प्लस उसका करंट अफेयर से अपडेट, सारा सब कुछ का एक सिलेक्शन MATERIAL वाला ग्रुप है GS 1 से लेकर 6 तक का। जिसको 5-6 का लेना है वो भी अलग से ले सकता है। आंसर राइटिंग वाला ग्रुप जरूर से जरूर आपको ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि UKPSC में पहली बार इस तरह का वो आया है। कंफ्यूजन सिर्फ यही है कि पूरे नोटिफिकेशन में कहीं भी ये नहीं लिखा है कि जो दो टाइप के क्वेश्चन जैसे UPPCS में आते हैं 125 वर्ड के, ठीक है, जो 8 नंबर का होता है, और 200 वर्ड के जो 12 नंबर का होता है, वो यहाँ पे नहीं लिखा है UKPSC वाले में। लेकिन अब क्योंकि पैटर्न जो है ऑलमोस्ट सेम है, जो मतलब ये क्वेश्चंस का जो मैंने बताया आपको 1500 यहाँ भी है, 1500 यहाँ भी है मेंस का, तो उसके हिसाब से फिर हम यहाँ पे हमने डिसाइड किया कि 125 और 200 वर्ड की प्रैक्टिस कराएँगे UKPSC में। शायद उन लोगों ने सिलेबस वगैरह ही कॉपी कई सारी चीज़ें की होगी। ये मेंस में क्वेश्चन का जो तरीका जैसे पहले UKPSC में था, छोटे क्वेश्चन कुछ शब्द वाले, फिर थोड़े बड़े, फिर थोड़े और बड़े, उस टाइप की चीज़ें अब नहीं आ सकती हैं। तो 125 और 200 वर्ड की प्रैक्टिस कराएँगे विद मॉडल आंसर और complete answer writing, feedback checking, personal guidance के साथ, ठीक है। तो रगड़ के आंसर की प्रैक्टिस कराएँगे आंसर राइटिंग की UKPSC Mains 2024 के कंप्लीट प्रिपरेशन वाले ग्रुप में। तो मतलब आंसर राइटिंग वाला भी ग्रुप है GS 1 से लेकर 6 तक का, एसे राइटिंग का भी ग्रुप है, उसमें 18 एसे करवाएँगे प्रैक्टिस, तीन जो है सेक्शन यहाँ भी है, ठीक है, और तीनों के जितने मतलब 9 टोटल हैं, 9 में से हर एक मतलब सेक्शन वाइज होता है ना, section A, section B, section 3, C, तीनों में से एक एक चूज करना है और हर एक में तीन तीन टॉपिक होते हैं, तो जितने टॉपिक हैं उन सबके दो दो एसे की प्रैक्टिस हम करवा देंगे आपकी, ठीक है। हिंदी का भी जो टोटल पेपर है उसका पूरा थ्योरी, सिलेक्शन MATERIAL और प्लस उसमें, अ, टेस्ट सीरीज वगैरह जो है देंगे विद मॉडल आंसर और complete answer writing, checking, feedback. बाकी डिटेल्स के लिए ये वीडियो आगे देखिए, इसमें सब कुछ बताया गया है किसकी कितनी फीस है, और 29 जुलाई से ये ग्रुप चालू है, आप इसको ज्वाइन करके पूरी तैयारी कर सकते हैं। एक चीज़ है इसमें GS 5-6 है ना, GS 5-6 का जो सिलेक्शन MATERIAL है वो हम जो है कमिटमेंट करते हैं कि वो हम आपको 5 सितंबर 2024 तक ही अपडेट कर पाएँगे, क्योंकि अभी भी उसमें पूरी टीम लगी हुई है और वो मिलेगा आपको 5 सितंबर 2024 को ही मिल पाएगा वो। आप अभी से ग्रुप ज्वाइन करके रखिए, GS 1 2 3 4 पूरा पढ़ लीजिए, 5-6 वाला आपको 5 सितंबर से 5 सितंबर तक लास्ट डेट है, मतलब उससे पहले ही मिल जाएगा। कोशिश हमारी यही कि उससे पहले मिल जाए, ठीक है। तो ये कमिटमेंट वाली चीज़ है। और हिंदी का जो सिलेक्शन MATERIAL है ये हम आपको, अ, करीबन 15 अगस्त तक देंगे सारा, क्योंकि इसमें नया है तो डेवलप करना पड़ेगा, और इसकी टेस्ट सीरीज हम लोग कराएँगे, अ, अक्टूबर में, ठीक है।
30 जुलाई से ही ग्रुप चालू है, 29 से नहीं है, ठीक है। इसमें, अ, देखिए ये, अ, 4-5 ग्रुप है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। टोटल अगर सारा सारे ग्रुप लेने हैं तो 15,500 पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप देख लीजिए इसमें से कौन कौन सा आपको लेना वो ले सकते हैं। जैसे पहला ग्रुप है GS 1 से लेकर 6 तक का पूरा सिलेक्शन MATERIAL नए सिलेबस के हिसाब से लेटेस्ट ट्रेंड और पैटर्न को फॉलो करते हुए कंप्लीटली रिवाइज्ड और अपडेटेड यहाँ पे सब कुछ मिलेगा MATERIAL, जितना सिलेबस की डिमांड है वो सारी पूरी डिमांड पूरे करते हुए, ठीक है।
तो ये आपको G S one two three four तो तुरंत मिल जाएगा, लेकिन जी एस पाँच छः ये आपको मिल पाएगा पाँच सितंबर 2024 तक, ठीक। बाकी इसमें जो भी G S one two three four five six से रिलेटेड जो करंट अफेयर है वो सब प्रोवाइड करते रहेंगे। Uttarakhand का करंट अफेयर भी तुरंत मिल जाएगा। तो ये पूरा MATERIAL वाला ग्रुप है सेवन थाउजेंड का, ठीक। ये हिंदी का ग्रुप है, इसमें आपको सिलेक्शन MATERIAL पूरा मिल जाएगा Official syllabus के हिसाब से जो मेंस का सिलेबस दिया हुआ है, प्लस पाँच हिंदी के जो Official syllabus के हिसाब से, Official pattern के हिसाब से पाँच हिंदी के टेस्ट करवाएंगे विद मॉडल आंसर, और पूरी इनकी आंसर राइटिंग फीडबैक चेकिंग सब किया जाएगा। लेकिन ये MATERIAL इसमें दिया जाएगा पंद्रह अगस्त तक, और इसमें जो आंसर राइटिंग वगैरह होगी टेस्ट सीरीज़ की वो हम करवाएंगे अक्टूबर में। ये बहुत इंपॉर्टेंट बैच है, एसे का है ये, ठीक है। टोटल जो तीन सेक्शन होते हैं और हर एक सेक्शन में तीन तीन टॉपिक्स होते हैं, नौ टॉपिक हुए मतलब अपने पास, तो हम हर एक टॉपिक के दो दो एसे करवाएंगे विद मॉडल एसे देंगे और complete answer writing feedback checking पूरा जो है पर्सनल GUIDANCE के साथ सब दिया जाएगा। एसे की पूरी इंटेंसिव प्रैक्टिस कराई जाएगी, सिर्फ और सिर्फ EXAM ORIENTED तैयारी कराई जाएगी। सिर्फ आपको जीएस पाँच छः का लेना है तो ये वाला आप course ले सकते हैं। इसमें जीएस पाँच छः का नए सिलेबस के हिसाब से Completely जो है अपडेट करके Latest TREND और pattern के हिसाब से Completely updated study material दिया जाएगा, ठीक है। और प्लस Uttarakhand स्टेट का current affair, budget, economic survey जो भी जरूरी होगा इसमें सब कुछ दिया जाएगा। लेकिन ये जो करंट और बजट सर्वे ये सब तो मिल जाएगा तुरंत, लेकिन इसका जो जीएस पाँच और छः है मैंने पहले ही बता रखा है, ये पाँच सितंबर दो हज़ार चौबीस को ही देंगे हम, मतलब तब तक का हमारा टारगेट है, उससे पहले कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी दे दिया जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप है, पूरा सिक्सटी डेज का है ये। देखिए इसमें मेन थीम ये है कि इसमें जीएस वन से लेकर सिक्स तक के जितना Official syllabus के पॉइंट्स हैं, ठीक है, प्लस Latest TREND और pattern के हिसाब से टोटल मिला के दो सौ चालीस क्वेश्चन इस तरह से निकाले जाएंगे कि पूरे ऑफिशियल की डिमांड को यहाँ पे पूरा करें, और जो भी जैसा मेंस में जो है क्वेश्चन पेपर आ सकता है उसकी EXAM ORIENTED आपकी आंसर राइटिंग कराई जा सके। मेंस में आप जानते हैं कुछ भी पढ़ लें, सिलेक्शन होता है सिर्फ आंसर राइटिंग से, ठीक है। तो दो सौ चालीस क्वेश्चन कराएंगे, चालीस चालीस हर एक जीएस से, ठीक है, क्योंकि छह पेपर है तो चार चौको चालीस, ठीक है, तो चालीस G S one, G S two, G S three, G S four, G S पाँच, जी एस छः, इन सब के क्वेश्चंस विद मॉडल आंसर दिए जाएंगे, बाइलिंगुअल में मॉडल आंसर दिए जाएंगे, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में, ठीक है। प्लस उनका कंप्लीट आंसर राइटिंग फीडबैक मिलेगा, ठीक है, और प्लस चेकिंग करी जाएगी, पूरा पर्सनल GUIDANCE दिया जाएगा इसमें। ये वही एडुकेटर हैं जो पिछली बार दो हज़ार इक्कीस में भी मेंस का ग्रुप इन्होंने चलाया था, यही ग्रुप चला रहे हैं, और ये एसी वाला भी ये चलाएंगे, ठीक है। और पिछली बार मेंस वाले ग्रुप में हमारे यहाँ टोटल मिला के करीबन बत्तीस लोग थे, जिनमें से मेरे पास जो मैसेज रिसीव हुए तो बारह लोग मेंस में सिलेक्ट हो गए थे। रगड़ के प्रैक्टिस कराई जाएगी, हाईली एडुकेटेड हैं, यूपीएससी वगैरह में के लोगों को जो है काफ़ी जो है पढ़ा चुके हैं, तो काफ़ी हाईली एक्सपीरियंसड है ये। तो इस तरह से ये टोटल मिला के पांच ग्रुप हैं, one two three four five, जो भी आप एडमिशन लेना चाहें ले सकते हैं।
और सारे ग्रुप में एडमिशन लेना है तो फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पड़ेगा। मान लीजिए सिर्फ आपको जी एस पाँच छः लेना है plus total answer writing G S one से लेके सिक्स तक की और प्लस ए सी लेना है तो दस हज़ार पाँच सौ पड़ेगा। पेमेंट संबंधी किसी भी समस्या के लिए ये तीन नंबर है हमारे पास, इसी तीनों नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके ही आप study for civil services का AUTHENTIC GENUINE जो पेड ग्रुप है, पेड course है, वो ज्वाइन कर सकते हैं। पहला eight five six four double eight zero five three zero, फिर seven five two three eight six four four five five और nine six nine six zero six six zero eight nine. कोई टेक्निकल समस्या हो, Official syllabus वगैरह कुछ भी पूछना चाह रहे हैं, मुझसे बात करना चाहते हैं तो seven eight three eight six nine two six one eight, लेकिन इस पर व्हाट्सएप करके ही मैसेज कर सकते हैं आप, और कोई तरीका नहीं है मुझसे कम्युनिकेशन करने का। तो जो भी आपको ग्रुप लेना हो आप ले सकते हैं। पेमेंट करने के लिए डिटेल दी हुई है, देखिए बैंक अकाउंट डिटेल है, तीन यू पी I D दी है, इनमें आप कर दीजिए। अदरवाइज आप कहीं से जो है क्यू आर कोड से स्कैन करके कर सकते हैं। तो ये दो क्यू आर कोड दिए हैं, इनमें आप स्कैन करके, ये वीडियो से भी आप स्कैन करके पॉज करके आप इसको स्कैन करके पेमेंट प्रूफ, पेमेंट करके और पेमेंट प्रूफ वगैरह हमारे पास भेज के तुरंत ज्वाइन कर सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा, ये जो पहला क्यू आर कोड है ये इससे स्कैन करेंगे तो study for civil services at the rate I D F C bank लिखा जरूर आना चाहिए। तो दूसरा क्यू आर कोड है, इसमें जब आप करेंगे तो S C S Gyan private limited at the rate I C I C I जरूर आना चाहिए। ये देखिए पहली आई डी लिखी है, ये दूसरी आई डी लिखी है, एक एक्स्ट्रा दी है S Gyan at the rate I C I C I. Payment करने के बाद आपका पूरा नाम, ठीक है, टेलीग्राम नंबर, क्योंकि सारे ग्रुप टेलीग्राम में ही चलेंगे, ऐप ऐप में पेमेंट नहीं होगा कोई इसका, सारा टेलीग्राम में ही ग्रुप होगा। आंसर राइटिंग का भी ग्रुप टेलीग्राम में ही होगा, हिंदी का भी होगा, एसे का भी होगा, सिलेक्शन MATERIAL का भी टेलीग्राम में ही होगा, ठीक है। आपका ग्रुप का नाम, कौन सा ग्रुप लेना है या फिर टोटल लेना है तो total, payment proof with reference number होना चाहिए। रेफरेंस नंबर के साथ ही पेमेंट प्रूफ भेजिएगा, क्योंकि हमको चेक करना होता है, क्रॉस चेक करने के बाद ही जो है हम आपको जोड़ेंगे। प्लेस यानी जहाँ से आपने पेमेंट किया वो स्टेट का नाम। ये पांच चीज़ें आप हमको क्या करिए, मेल आईडी पे ज़रूरत नहीं है, आप हमको इन्हीं तीन नंबर पे व्हाट्सएप पे भेज दीजिए, ठीक है। तो जैसे ही हमारे पास इन्फॉर्मेशन रिसीव होगी उसके छः घंटे से चौबीस घंटे के अंदर सारी चीज़ें क्रॉस चेक करके हम जो है ग्रुप में जोड़ देंगे। एक चीज़ और है कि नो रिफंड की पॉलिसी है, सारी चीज़ें देख लें, समझ लें, अगर आपको जो है ठीक लगे, आपको समझ में आए तो आप एडमिशन ले सकते हैं। वन टाइम पेमेंट ही करना पड़ेगा, ठीक है, इसमें मल्टीपल पेमेंट या ईएमआई वाला सिस्टम नहीं है किसी भी तरह से। हमारे ग्रुप में पीडीएफ वगैरह में हमारी ट्रैकर लगा होता है, हम जो भी लोग जो है ज्वाइन करें वो कोई चाहे पीडीएफ लें, सिलेक्शन MATERIAL लें, कुछ भी लें, वो सिर्फ उनके पर्सनल यूज़ के लिए हो सकती है। आप किसी भी तरह से उसको शेयर वगैरह नहीं कर सकते हैं कहीं, कोई कॉमर्शियल यूज़ नहीं कर सकते हैं। अगर किसी ने ऐसी कोशिश करी तो बाकायदा जो भी हमारे पास लीगल प्रावधान है, सारे लीगल जो है प्रोविजंस का यूज़ किया जाएगा। सिर्फ सीरियस स्टूडेंट है, पढ़ाई करके सिर्फ सिलेक्शन की तैयारी करना है आपको, तो स्टेट पीसीएस के लिए study for civil services से अच्छा है ही नहीं कोई। पिछले जो है नौ सालों से सबसे ज़्यादा पीसीएस में selection study for civil services से ही होते हैं, चाहे वो यूपी पीसीएस हो, चाहे Uttarakhand pcs हो, चाहे हरियाणा पीसीएस हो, चाहे जो है आपका बीपीएससी हो।